तो कहानी की शुरुवात में हम लिली नाम की लड़की को देखते हैं जो कि साइकल से अपने घर जा रही थी। तभी अचानक बहुत सारे डॉग्स उसका पीछा करने लगते हैं। असल में इन सभी डॉग्स का एक लीडर डॉग्स था जिसने इंसानों से बदला लेने के लि और एल्जा ने दूसरी शादी कर ली है जिस वज़े से लिली अपने पेरेंट से ज्यादा क्लोज नहीं है और वो अपना पूरा समय हेगन के साथ ही बिताती है। खैर आज ही के दिन एल्जा बिजनस ट्रिप के लिए औस्ट्रिलिया जाने वाली थी इसलिए वो लिली को अपने एकस हस्बेंट डैनियल के पास छोडने के लिए जाती है। तब ही हम डैनियल को देखते हैं जो कि बुचर शॉप में मीट को चЕक करने का काम किया करता था। जब डैनियल अपना काम करके बाहर आता है तो वहाँ एल्जा और लिली को देखता है। तब एल्जा डै के लिए लिली और उसके डॉक की देखभाल करने को कहती है। डैनियल अपनी बेटी लिली से कई सालों बाद मिला था। लेकिन उसके साथ हेगन को देखकर वो खुश नहीं था। क्योंकि जिस घर में डैनियल रहता था वहां डॉक को रखना अलाउड नहीं था। लेकिन से कहता है कि ये डॉक ज्यादा समय तक यहां नहीं रुकेगा। इसके बाद रात में लिली और डैनियल एक साथ डिनर करते हैं जिस दौरान लिली हेगन के साथ खेलती है और उसे अपना खाना खिलाती है। ये देखकर डैनियल को अच्छा नहीं लगता इसलिए वो लिली को डांटने लगता है। डिनर के बाद लिली हेगन को अपने रूम में सुलाने का कहती है लेकिन डैनियल इसके खिलाफ था इसलिए वो हेगन को वाश रूम में बंद कर देता है। तब परिशान होकर हेगन पूरी रात चिलाता है जिस वज़ए से डैनियल और लिली दोनो ही नहीं सो पाते इसलिए लिली हेगन को शांत करने के लिए उसके पास जाती है और ट्रमपेट पजा कर उसे सुला देती है। अगले सुबर डैनियल के घर पर एनिमल कंट्रोल से एक इंस्पेक्टर आता है और डैनियल से अन्रजिस्टर डॉग को घर में रखने के लिए मांगने लगता है। दरसल रात के समय डैनियल के पडोसियों ने हेगन की आवास से परिशान होकर एनिमल कंट्रोल में शिकायत कर दी थी। खेर यहाँ डैनियल हेगन को इंस्पेक्टर से चिपाने की कोशिश करता है लेकिन तभी हेगन वाश्रूम से बाहर आ जाता है जि कि उसे लग रहा था कि उसके फादर हेगन को एनिमल शेल्टर में भेज देंगे इसलिए वो हेगन को अपने म्यूजिक स्कूल के स्टोरेज रूम में छिपा देती है लेकिन तेज म्यूजिक सुनकर हेगन क्लासरूम में आ जाता है जिससे लिली की टीचर को घुरसा आ जा था कि लिली स्कूल में अपने डॉक के साथ आई थी यहाँ डैनियल लिली को कार में बठाकर उस पर चिलाता है और हेगन को एनिमल शेल्टर में छोडने का कहता है를ं लगती है कि वो हेगन को एनिमल शेल्टर ना ले जाए पर डैनियल अपनी बात पर अड़ा रहता है और घुस्से में हेगन को कार से निकाल देता है जिसके बाद हेगन उनकी कार का पीछा करता है पर ज्यादा देर तक वो कार का पीछा नहीं कर पाता और उनसे बिछर जाता ह रात में हम लिली को देखते हैं जो हेगन को ढूडने का प्लैन बनाती है और हेगन के लिए फ्रिज से मीट निकालने लगती है जिस दौरान डैनियल वहां आ जाता है और लिली को किचन से बाहर निकाल कर उसे सूने का कहता है। इसलिए वहां से निकल जाता है थोड़ी दूर जाने के बाद उसे मीट के खुशबू आती है जिसे सूनकते हुए वो एक बुचर शौप पर पहुँच जाता है और मीट को देखने लगता है जिसके दौरान उसे एक वाइट कलर का डॉग दिखाई देता है जो कि उसी जा रहा था ये देखकर हेगन भी उस डॉग के पीछे जाने लगता है और बुचर शौप के पीछे वाले गेट पर पहुच जाता है यहां बहुत सारे डॉग्स होते हैं जो कि बुचर शौप के बचे हुए मीट को खा रहे थे पर जब हेगन उस मीट को खाने के लिए हेगन को देख लेता है और उसे चाकू से मारने की कोशिश करता है जिस दोरान वहां वाइट डॉग आ जाता है जो कि हेगन को बचाने के लिए उस बुचर के पैर को पकड़ लेता है इसके बाद हेगन उस वाइट डॉग के साथ एक सुनसान जगह पर आ जाता है इस जगह पर कई डॉग्स होते हैं जो कि एक तालाब में मस्ती करते हुए उसका पानी पी रहे थे ये देखकर हेगन भी उनके ग्रूप में शामिल होनी की कोशिश करता है लेकिन वो डॉग्स उसे अपने साथ शामिल नहीं करते हैं इसलिए हेगन उस वाइट डॉग के साथ जाकर बै डॉग भॉँकने लगता है जिससे हेगन को समझ आ जाता है कि वो लोग उसके लिए खतरा है इसलिए हेगन वहाँ से भाग जाता है और उन लोगों से चुपने की कोशिश करता है जिस दौरान एक बेघर आदमी हेगन को अपने पास चुपा लेता है जिसके बाद वो हेगन की तलाश नहीं करूंगी क्योंकि मुझे समझ आ चुका है कि हेगन के कारण सबको परिशानी होती है हालांकि क्लास के बाद लेले उस जगह पर जाती है जहां डैनियल ने हेगन को छोड़ा था पर यहाँ पर उसे हेगन नहीं मिलता इसलिए वो उसे आस पास की गलिय है जो कि इलीगल तरीके से स्ट्रीट डॉग्स को बेचता है अगले सुबह उस डेलर के पास सैबालक्स नाम का कस्तमर आता है और डॉग्स को फाइट कलब के लिए चुनने लगता है यहां डीलर उस आदमी को सबसे खतरनाक डॉग दिखाTA है लेकिन सैबालक्स हेगन को जिस पर डीलर सेवल्क्स को उसे चुनने से रोकता है और बताता है कि उस डॉक की स्किन बहुत पतली है इसलिए वो fight club में हिस्सा लेने लायक नहीं है लेकिन सेवल्क्स को भरोसा था कि वो हेगन को एक fighter डॉक बना देगा इसके बाद सेबॉलक्स हेगन को नींद की गोलियां खिला कर उसे अपने साथ ले जाता है। जब हेगन की आँख खुलती है तो सेबॉलक्स उसे ताकतवर बनाने के लिए प्रोटीन खिलाता है। इसके अलावा वो हेगन को चाबुक से पीटता है ताकि हेगन एक गुसेल ड यहां की मालिक का कहना था कि डॉग का सड़क पर बचना बहुत मुश्किल होता है। उसे ब्लैक रॉट्वेलर से लडाया जाता है जिससे दोनों डॉग्स के बीच खतरनाक लडाई होने लगती है। कि किसी ने उसके डॉग को चुरा लिया है जबकि हेगन इस बात का फाइदा उठा कर महां से भाग चुका था। यहां लिली रात होने पर पैदल ही घर के ले निकल जाती है जिस दोरान वो उसके म्यूजिक स्कूल के क्लासमेट पीटर से मिलती है। लिली अपने फादर के पास नहीं जाना चाहती थी इसलिए वो पीटर के साथ नाइट कलब में जाने को कहती है जिस पर पीटर मना कर देता है। पर बाद में वो लिली से अपने ड्रक्स को कलब में ले जाने के बदले उसे कलब में ले जाता है। तब ही डैनियल वहाँ पर आता है और लिली की इस हालत के पीछे खुद को जिम्मेदार समझता है। इसलिए डैनियल रोते हुए लिली से माफी मांगता है और उससे नए डॉग को एडॉप्ट करने का कहता है। लेकिन लिली अपने फादर को माफ कर देती है और कहती है कि मुझे अब कोई भी डॉग नहीं चाहिए। इसके बाद लिली अपने फादर के साथ वापस घर लोटाती है। अगले दिन डैनियल अपने काम पर जाने वाला था लेकिन उसे डर था कि कहीं लिली फिर से घर से भाग न जाए। इसलिए लिली डैनियल से वादा करती है कि वो अब नहीं भागेगी जिससे डैनियल काम पर जाने के लिए राजी हो जाता है। इस बीच हेगन एक सुनसान जगह पर पहुँच जाता है जहां वो अपने दोस्त वाइट डॉग से मिलता है जिसके बाद वो दोनों तालाब के पास जाकर खेलते हैं और खाने की तलाश करने लगते हैं पर तभी वहाँ डॉग्स को पकड़ने वाले लोग आ जाते हैं और द दिमार डॉग को जान से मारने के बाद उसे एक बैग में डाल रही थी इसके बाद हेगन का इलाज किया जाता है और उसे बाकी के डॉग्स के साथ पिंजरे में डाल दिया जाता है यहां के वरकर सभी डॉग्स के पिंजरे में खाना रखते हैं लेकिन हेगन उस खाने को छ थपटने की कोशिश करता है। ये देखकर शेल्टर की मालक अपने वरकर से हीगन को सम्हालने का कहती है। दूसरी और लिली के म्यूजिक स्कूल को देखते हैं जहां आज एक कॉंसर्ट होने वाला था जिसमें लिली भी परफॉर्म करने वाली थी। इसलिए डैनियल अपनी बेटी को सपोर्ट करने के लिए कॉंसर्ट में आता है। इधर वरकर हीगन को दूसरे डॉक्स के साथ एक पिंजरे में डाल रहा होता है जिस दौरान हीगन अपने गले के पट्टे को तोड़ देता है और उस वरकर की गर्दन पर हमला करके उसे बेरहमी से मार डालता है। जिसके बाद सभी डॉक्स पिंजरे से बाहर निकलाते हैं और हीगन को अपना लीडर मान कर उसके साथ भागने लगते हैं। यहां शेल्टर की मालक हीगन और बाकी के डॉक्स को रोकने की कोशिश करती है पर हीगन के गुस्से को देख कर वो बहुत डर जाती है और फिसल क बेहोश हो जाती है जिसके बाद सभी डॉक्स हीगन के पीछे जाते हैं और सड़क पर फैल जाते हैं जिससे शेहर के सभी लोगों में दहशत पैल जाती है। साथ ही भूक के कारण सभी डॉक्स गुस्से में आ जाते हैं और इनसानों पर हमला करके उनका खाना चीनने लग साथ ही कुछ डॉग्स लिली के म्यूजिक कॉंसर्ट में आ जाते हैं और उस बिल्डिंग को चारों तरफ से खेर लेते हैं। इसके बाद लिली अपने दोस्त हेगन को ढूडने के लिए निकल जाती है। इसी दोरान सड़क पर बहुत सारे डॉग्स एक गली से बाहर निकल कर लिली का पीछा करने लगते हैं और उसे साइकल से गिरा देते हैं। लेकिन कोई भी डॉग्स लिली पर हमला नहीं करता बलक वो सबसे पहले उस रेस्टरॉंट के मालिक के पास जाता है जिसने उसे सेबॉल्स को बेच दिया था। इस रेस्टरॉंट में पहुँच कर हेगन के साथ ही उस आदमी पर हमला कर देते हैं और उसे जान से मार डालते हैं। थोड़ी ही दिर बाद लिली वहाँ पहुँच तब ही वहाँ पुलिस आ जाती है और लिली को क्राइम सीन के पास आने के आरोप में अरेस्ट कर लेती है। लेकिन लिली बड़ी चालाकी से वहाँ से भाग निकलती है और एक बुचर शॉप पर पहुँच जाती है जहां उसे एक बुचर की लाश दिखाई देती है। दर दूसरी तरफ पुलिस कुछ डॉक्स को घेर कर उने गोली मारने लगती है लेकिन जादातर डॉक्स वहाँ से भाग कर अपने अगले टार्गेट को ढूंडने निकल जाते हैं। इसी समय से बॉक्स उन डॉक्स की बारे में न्यूस पर देखता है कि सभी डॉक्स निडर हो देखता है। दूसरी तरफ वाइट डॉक्स लिली से मिलता है और उसे अपने पीछे आने का इशारा करता है ताकि वो उसे हेगन के पास ले जा सके। पर रास्ते में उन्हें एनिमल शेल्टर का एक वर्कर रोक लेता है और वाइट डॉक्स को गोली मार देता है। ये दे जाती है कि हेगन अपने साथी डॉक्स के साथ मिलकर उन लोगों को मार रहा है जिन्होंने उसे नुकसान पहुँचाया था। यहां लिली को लगता है कि हेगन का लास्त तारगेट उसके फादर हैं क्योंकि उन्होंने ही हेगन को सडक पर अकेला छोड़ा था। इसलिए ल लिली हेगन से बात करने की कोशिश करती है लेकिन हेगन अब लिली पर भरुसा नहीं करता था इसलिए वो घुसे में लिली के पास आने लगता है तबी डैनियल ब्लो टॉच लेकर वहां आ जाता है जिससे सभी डॉग्स और भी घुसे में आ जाते हैं और डैनियल पर भौ लिली रोने लगती है और सभी डॉग्स को शांत करने की कोशिश करती है लेकिन कोई भी उसकी बात नहीं सुनता इसलिए लिली ट्रॉमपेट को सुनकर हेगन शांत हो जाता है और जमीन पर बैठ जाता है इसलिए बाकी के डॉग्स भी जमीन पर बैठ जाते हैं और लिली क म्यूजिक को सुनने लगते हैं ये देखकर डैनियल शौक हो जाता है साथ ही वो समझ जाता है कि अब उसकी बेटी सेफ है मूवी के लास सीन में लिली हेगन और उसके साथियों के सामने जमीन पर लेट जाती है इसके साथ ही ये अमेजिंग मूवी यही पर खत्म हो जाती है